मेरे लिए दूद क्यों लेकर आई हो ये तो रसम है इसे पंडी जी ने कहा था कि आपके पीने के बाद ये मुझे दे देना मैं पी लूँगी ठीक है न ये पी लीजिए हुएँग! हह हह, से बलो कोशा ओ कोशा ओ यही हमारा टार्गेट है समझे यार यह क्या है सारे लोग यहां सड़क पर क्यू सो रहे हैं हलो मैं आपसे पूछ रहा हूं यहां सारे लोग सड़क पर क्यू लेटे हूए है ए माने इन लोगों को यह राज मत बता ना कि राज को हम लोगाओं में नहीं जाते हैं मेरी बाद समझ गया है ना हाँ समझ गया ह कि यह लोग बार से आए हैं ठीक है अरे अरे हमें बताईए ना हम आप से ही पूछ रहे हैं उची वाज में क्यों बोल रहे हैं तुम लोग हमारे गाउं में आये हो हमारे गाउं के बारे में नहीं जानते पहले यह बताओ तुम लोग आखिर यहां क्यों आये हो हमें पता चल कहने दो इसे, हम यहां जिसली आये हैं, उस काम को पूरा किये बिना, हम लोग यहां से नहीं जाने वाले। तो क्या, हम इनकी तरह सड़क पर सोजाएं, यहीं एक रास्ता है। तो फिर क्या सोच रहा हूँ, सब लोग यहीं सोजाते हैं, सुबा उट पर चले जाएंगे। चलो, चलो, अरे यह क्या कर रहा हूँ, कहां जा रहा हूँ भाई। तमना, तमना, मुझे रेस्टरूम जाना है, जरा साथ चलो, मुझे क्यों बता रही है, मेरे सिर में दर्ध है, एक काम करो, विश्णू को लेकर जाओ। विश्णू, विश्णू, क्या है? जागो ना, मुझे अर्जेंटली रेस्ट्रूम जाना है तो उन्हें लेकर जाओ ना मैंने उन्हें बोला, पर वो अल्रेडी डर से नहीं जाना चाह रही है अच्छा, चलो चलो तुमने बैटरी डाली है न? हाँ, डाली तो थी समल कर अरे, अब जल रही है? यहाँ आते ही, अचानक जल गई हो सकता है, कोई लूज कनेक्शन होगा छे, ऐसी बात नहीं है, तुम लोग जाओ तुम भी साथ चलो ना मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, तुम जाओ ना, जाओ जाओ नहीं टॉर्च, नहीं बाटरी वहाँ पर नहीं जली और यहाँ पर जलने लगी कुछ समझ में नहीं आ रहा, आखिर बात क्या है कुछ तो गड़ पड़ है पता लगाना पड़ेगा अब चलें? चलो आओ यह क्या, यह फिर से बंद हो गई हो सकता है, बैटरी वीक हो गई होगी देखो अब जल रही है अगर बैटरी वीक होती, तो कैसे जलती? मुझे सब समझ में आ गया हेई, तुम लोग जल्दी से यहाँ आओ जल्दी आओ, जल्दी आओ इघ चलो एह, क्या बात है, यह होगा ताआ रोज औरamız क्या होगा यह देखो, अभी टॉर्च औफ है यह देखो, अब जल रही है अब देखो तुम पीच अड़ो यह क्या मां जलो यह बताना चाहरा है तु क्या बात है क्या हुआ है विश्वास नहीं हो रहे ना एक मेंट रुको यह देखो अब यह जल गई कि सबी लोग अपने मोबैल की लाइट आउन करो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो आठीक है हां ओफ हो गई अब यहां लेकर आओ यह लेख लिए जरूर इस गाओं में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमें यहां से चले जाना चाहिए मेरी बात मनो हैं जरा-जरा सी बातों पर तुम डर जाती हो इस तरह से हम अपना काम कैसे पूरा करेंगे हम पहले यह प्रोजेक्ट पूरा करेंगे उसके बाद ही यहां से जाएंगे इस गाओं में ऐसा क्या है यह हमें जानना ही है ए चलो अब चलो हाँ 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 हे प्रेम है उड़िया भाई सो मत देख यह कोई भी नहीं है हाँ यह कोई भी नहीं है सबको जगाओ है यह मारिया चलो चलते है चलो बेट कॉफी यहां कहां से बेट कॉफी मिलेगी चलो अच्छा है ना एई यहां एक दुकार है अरे देखो या चाय पीदे चलो मुझे तो बहुत ही भूख लगी है चाय के लिए कहो भाईया चे चाय देना सोच कर रहे हो वो सब तो ठीक है पहले यह बताओ तुम लोग हो कौन और यहां पर आखिर क्यू आए हो क्या सारी बात बताएंगे तभी चाय देंगे चाय तो दूर की बात है हम तो पानी भी नहीं देंगे हमारे गाओं वाले राजी होंगे तभी देंगे यार यह क्या बात है समझ में नहीं आ रहा है यही है क्या यही हमारे गाओं के बढ़के हैं बढ़के मतलब बढ़के का मतलब हमारा भला बूरा सब यही देखते हैं हमारी बीमारी का इलाज करते हैं इनके मर्दी के बिना हमारे गाओं में कुछ भी नहीं होता है यह सब छोड़ो, पहले यह बताओ, यह कौन है और यहां क्यों आए है सर, हम सब कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं है अलग-अलग गाउं के बारे में जानकारी हासिल करके कॉलेज में प्रोजेक्ट रिपोर्ट सब्मिट करनी है इसलिए हम यहां पर आए हैं सुनिए, हमें पता चला है कि इस गाउं में भूत प्रेत का साया है रहसी के बारे में जानना है तो एक काम करो, पहले यह फैसना कर लो तुम में सबसे पहले जान कौन देगा अरे, अब क्या करेंगे सर, आप यह क्या कह रहे हैं क्या सर्वर जैसे आए हो, वैसे ही भाग जाओ मैंने काना जाओ, मेरी बात समझ में आई एक पल भी यहां मत रुकना समझे हम लोग अपनी सभी भावनाओं को कुचल कर यहां जी रहे हैं तुम अपनी एक चौन के लिए अपनी जान कमा कर हमारे गाओं का नाम बदनाम करना चाहते हो, क्या दादाजी, बड़ी मुश्किल से हम यहां आए हैं तो? बस एक दिन यहां पर रुकर, कल सुबह ही चले जाएंगे ठी मैरबानी करके, आप अनुमती दे दीजे ठीक है, ठीक है इन्हें खाने के लिए को जेदो ला करके ठीक है चलो बढ़के का मतलब क्या होता है? अर्ली मॉनिंग यार तुने परिशान क्यों कर रहे, भाग यहां से पागल कहीगा बच्चों, तुम लोग बैठो, मैं चाय बना कर लाता हूँ ठीक है ऐसे हालात में, हम बस आज की रात ही यहां पर रुखने वाले हैं ऐसे में अपने रिसर्च कैसे करेंगे? क्या कोई बता सकता है? सुनो हम लोगों को कुछ भी करके यहां बर रहना ही होगा या फिर उसे अपनी तरफ करके या फिर लोगों को उसके खिलाफ खड़ा करना होगा इसमें से कुछ होगा, तभी हम यहां रह सकते हैं क्या? हाँ रेखा, हम यहां तभी रह सकते हैं ओके गाइस, अब हम सो जाते हैं, सुबह उठकर बात करेंगे हाँ, अच्छे ओके हाँ, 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 अच्छे ओके यह किसली शिप्रो दे रहा है? हाँ, क्या हुआ, तुम्हें नीन नहीं आ रही है क्या? यह भी उड़कर बैड़ गई अरो रूई और आग पास पास है खत्रा हो सकता है दस फिट दूरो तब भी खत्रा ही है रेखा ऐसे ही बैठे रहेंगे क्या है तुम जाकर सोजाओ रुको रुको कोई गलती मत करना मैं तुम लोगे आज जोड़ता हूँ अगर मैं यह नहीं आता ना तो बहुत बड़े गलती हो जाती हेलो मिस्टर तुम जैसा सोच रहे हो वैसे हम नहीं है हमें हमारी लिमेट्स पता है उससे कभी पार नहीं करेंगे जुम रहाओ हमेशा नियमित कहना खाने वाला भूख लगने पर ज्यादा ही खाना कहता है ना वैसे ही अगर यहां कोई भी गलती हुई तो जान चले जाएगी हमारी जान और तुम्हारी बातों का क्या संबंद्ध बता हूमें तुम नशे में हो जाओ यहां से जो नशे मे है जोसी है तो इस गाहों के लोगों के मन में मौत गड़ है इसलिए दूद्ध को पाप समझ कर जी रहे हैं मेल पानी करके तुम सब लोग यह गाहों शुरू कर चले जाओ चले जाओ सुबह चले जाना ज़रूर चले जाना तुम लोगों के पैस पैatu जाना traynnर हूम डूख हमें ये पता लगाना होगा कि ये सच है या सिर्फ इन लोगों का वहम है अगर ऐसा किया तो हम इन लोगों को बचा सकते हैं सुभा होने दो शायद हमारे लिए कोछ अच्छा हो जाए चलो सुझावा आप चलो सुझावा आप हलो अब तुम दोनों शराफत से सोते हो कि मैं शराबी को फिर से यहाँ पर बुलाओं प्लीज प्लीज चलो सोजाते हैं रात को नीन कितनी कमाल की आई ना रेखा बोलो तुम्हें चाय चाहिए कॉपी तुम्हें चाय हाँ जरूर यह लोग तो अभी तक नहीं गए भाई अच्छे चाय देना बढ़के बाबा ने कहा था ना कि तुम लोग आज सुबह ही चले जाना क्यों नहीं क्यों गए आप इतना गुसा क्यों हो रहे हैं हमने सिर्फ चाय मांगी है आपसे ए पकुड़े खाओगे गरम है रेखा ये लो तैंक्यू ये लो लो मारिया उसे भी एक दे दो फूँ ये क्या भाईया नमक मिर्च कुछ भी नहीं है ये तुम लोगों के लिए नया होगा पर हम लोगों के लिए नहीं है नमक खाने से हमें गुस्सा आएगा और मिर्चा खाने से विर्था और इस गाओं में दोनों का ही काम नहीं है इसका मतलत इस गाओं में सब लोग ऐसा ही खाना खाते हैं क्या उसकी ज़रुवत नहीं है मैंने कहा ना उसकी ज़रुवत नहीं है तुम ही रख लो इस गाओं में बच्चों की किलकारी सुने कई साल हो गए हैं बेटी तुम लोग तो समझ ही गए होगे मैया इस गाओं में समय बिताने के लिए टीवी या रेडियो कुछ भी नहीं है क्या सब कुछ है बेटा देखो हमारी टीवी की हालत आप लोगी कालपनिक शक्ती से इतना ज़्यादा क्यूं डरते हैं सब के उपर देवी शक्ती है आप उस शक्ती पर विश्वास क्यूं नहीं करते हैं बितानी शक्तियों से डरने वाले आप लोगों ने भगवान से क्यों नहीं प्रार्थ ना की भगवान जहां तक हमारे गाउं का सवाल है हमारे लिए तो भगवान भी गुंगा हो गया है यहां से सीधे जाओ वहां पर मंदिर आएगा वहां भगवान की हालत देखोगे तो खुद बखुछ चले जाओगी आमने जो कुछ भी खाया उसका कितना पैसा हुआ मैं हाँ जोडता हो तुम लोग चले जाओ यहां से भाईया आप बहुत अच्छे हैं आए सुनना अब हंदीर जा रहे हैं ना चलो अब हंदीर ही जा रहे हैं I have a monthly issue I'll manage, come यार, वो आदमी सही कह रहा था अगर भगवान की ये हालत है तो इंसानों की क्या हालत होगी बेचारे इन भोले भाले अनपड़ लोगों को कोई अद्रिश्य शक्ती अपना शिकार बना रही है हेई, ऐसी कोई भी शक्ती नहीं है अगर ऐसी कोई शक्ती है तो हमें साबित करना होगा और तो और हमें उस शक्ती को काबू भी करना होगा जो हम करके रहेंगे हेई, क्या हुआ, क्या हुआ, क्यों चिला रहे हुआ चलो, चलो, चलो चलो, चलो, चलो चलो, चलो छालो छ्टी छालो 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 क्यों म्ला जिलो डंती करो इतना कुछ होने के बाद भी ये लोग गाहों छोड़का नहीं गए तुम लोग क्या चाहते हो इस गाहों के लोगों की जान पहले ही हम लोग अपना बहुत कुछ खो चुके हैं वाकी लोग अपने नाते रिष्दार को छोड़कर अपनी जादा छोड़कर जान बचा कर यहां से भाग गए बाकी यहां बचे हम लोगों की जान की कोई जवाब देही नहीं है सूपर यार सूपर आप बहुत अच्छा नाटक करते हैं आपने इसी तरह नाटक करके इन भोले भाले लोगों को बेवकूप बना रहा हूँ क्या हुआ आप लोगों से सचाई बर्दाश्ट नहीं हो रही है कहते हैं कि दिल खोल के हसने से सारे रोग दूर हो जाते हैं पर यहां के लोग हसना भूल गये हैं मनोरोगी बन के जी रहे हैं डर के पॉईजन में सास ले रहे हैं यह लोग जोब करो ले तुम मैं भी देख रहा हूँ तुम लोग बहुत से लग भूल रहा है वा हमारे गाउं के बारे में या हमारी परवा करने वाले तुम लोग होते कौन हो तुम लोग यहां खिल कि कि कहने पर आए समझे, आप लोग क्या देख रहे हो, हमारा मतलब है कि आप लोग भी हमारी तरह खुछी से जीए भाईया, क्या हुआ आप हसना भूल गए हैं, हम आपको हसना भी सिखा देंगे नहीं बेटा, हमारे लिए हसकर अपनी जान खत्रे में मत डालो, वो हम सब लोग देख लेंगे कम आप लोग देख लेंगे, कम आप लोग देखा हम कितनी देर तक हसते रहे, लेकिन फिर भी किसी आत्मा या प्रेत ने हमें कुछ नहीं किया योगी, तुम लोग बहारी हो, लेकिन अभी हम लोग आपके गाउं में हैं, समझ गए? हसने के लिए कोई आप लोगों को मार रहा है, ऐसी कलपना आप लोगों ने अपने मन में खुद ही पैदा कर ली है अगर पती पतनी खुश रहता है तो, उत्तरा उनको मार देगी इस डर से, आपने अगली नसल को पैदा ही नहीं होने दिया ये आखिर कब तक चलता रहेगा, बताइए हमें अगर हम जूट को साबित कर दे तो, आप भरोसा करेंगे क्या का, तुम कैसे साबित करेंगे आप सब लोगों के सामने इन दोनों की शादी करके आप सबी लोगों का डर भगाएंगे हम लोग ठीक है अगर उसके बाद ये सिंदा रहेगे, तो हम सब गाउवले तुमारी बात मानेंगे अगर कोई अन होनी हो गई तो, हम उसके जिम्मेदार नहीं है ठीक है? चलो भाई, चलो एई, आग या से एई, ये इसने क्या का? हम दोरों की शादी हो रही है? जानती हो हमारे शुप कारिय से, ये गाउं बहुत खोश हो जाएगा इसलिए तुम्हें हां करने ही होगी ओ हो, लगता है ये प्लान तुम लोगोंने पहले ही बना लिया देखो न, लड़की कितना शर्मा रही है जाओ यहां से जाओ बहुत शर्मा रही है बाल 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 यह बरबाद हो जाएंगे, हाँ, चलो, हाँ, इन्हें कोई भी बचा नहीं चकता हाप्पी मेरे लाइफ, थैंक यू, मुबारक हो रेखा, अब तुम घरेलू ओ गईयो, चलो, सेल्फी लेते हैं जीजा जी, अगर ये फोटो फेस्बुक पर डाले तो लैक्स की भरमार आ जाएगी तु मुझे जीजा जी कह रहा है, नहीं तो क्या, तुमने मेरी बेहन से शादी जो की है सूपर यार, प्या बात कही है बल्के बाबा, बल्के बाबा हम, क्या है? हमें जो डर था, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ हाँ बल्के बाबा, अब तो आपको हमारी बात पर विश्वास है आपकी चुपी को देखकर तो लग रहा है जैसे अब भी आपको हमारी बात पर विश्वास नहीं है हमें विश्वास है हमें विश्वास है हमें विश्वास है इन दोनों को जिन्दा देखकर हम सभी लोगों को विश्वास हो गया विश्वास हो गया ये कहने से काम नहीं चलेगा हमें भी इन्हें परोसा दिलानी के लिए इसी तरह एक शादी करानी होगी ये क्या कह रहे हो ये लोग तो बाहर ही है इन्दिया कोई काम ने इसे लिए बेवकूफ ही कर रहे हैं, तुम भी इनके साथ मिलकर के बेवकूफ ही कर रहे हो, हाँ? जाओ, जाओ जाकर अपना काम करो, सही कहाँ, जाकर हम शादी करने वाले हैं, ये क्या वकवास कर रहे हैं? आ शादी होगे तुम लोग पड़े बाबा के खिलाप बात करे हो आपकी मनमानी बहुत हो गई देह तुम लोग उत्तरा के बारे महीं जानते हो बस मैं ही जानता हूँ जानता हूँ मैं बहुत डर डर के जी लिए अब आप भी कावणो की बात सुनिए चलो भाई चलो अरे तुम क्यों खड़ा है अरे जा जा तुम ही कुछ भी हो यार हमारी वज़े से इस गाउं के अच्छे दिन आ गए पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है बड़की बाबा उनका मन बदल देंगे अरे यार अगर बदल देते हैं तो उनकी किस्मत है चलो सोने चलते हैं सुब़ष शादी का बहुत काम है हां रेखा चलो सोने चलते हैं आजा एक disc क्या कर रहा यार क्या है भाला तुम उसके पिछे क्यू जा रहे हो ए यह मेरी बीवी है यार so I am a family man क्या कहा family man अभी तक तुम बैशलर ही हो तुम रेखा darling yes darling bye darling so जाओ अब खुशी मिल गई तुझे नमस्दे दोस्तों शरावी फिर से आ गया क्या चाहिए भाई तुझे दूले राजक कल के लिए लड़का रेडिया लड़की भी रेडिया ओके है इसमौल कैटिक भाई तुम मुझे परिशान मत करो प्लीज ओके दागा बात मत करो खुदी बात जाएगा जुप करके सोजा एक्सकेज़ी में है एलो निम्भू को आचार प्लीज जा बेर जारी ब्रादर सारी अजीब आदमी है सोजा भूल देना ये लो लगातो माला देना पहना देती हो चलो अब देर हो रही है आजा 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 देचा थाले ले आँ बेटा तुम दोना अपने आदों से मंगा शुत्र दो ये पहना देगा हम क्या से दे सकते हैं आप अपने बाबा से देने के लिए कहिए ना बला वो कैसे देंगे वो तो नराज होकर शादी में ही नहीं आये है तुम लोगों ने बहुत बड़ा काम किया है इसलिए अपने हाथों से मंगल सूत्र दो आपने हादों देपड़ा, वो पेना देगा रवा आशिरवाद दो आशिरवाद दीजी बस बस पहले अपने माता पिता से आशिरवाद लो जाओ, पेड़ दो आशिरवाद लो आशिरवाद लो आशिरवाद लो खुश रहो बच्चो खुश रहो खुश रहो बच्चो अप्लान सकस्स आखिर अमने करी ही दिखाया घंगाद येस इतने इंतसार के बाद शादी करने का अलगी मज़ा है ये लीजी आपके लिए दूद इच्छा नाम के तांडव में जीने वाले पूरा संसार तुझे दिखाई नहीं देगा जो ये तांडव के मर्म को समझ जाएगा वो इस संसार में महान बन जाएगा देख लिया किसी ने मेरी बात नहीं बाने सब लोग इनकी बातों को मान कर इनका साथ दे रहे हैं तुम दे जो पाप किया उसके लिए बेचारे दो निर्दोसों के जान चली गई अब ये क्याकर वस्ताने से क्या फाइदा कि हमसे कलती हो गई जो मर गए वो वापस नहीं आएंगे तुमारी बात मान का जिनके बच्चे चले गए हैं उनको जवाब कौन देगा मैं तुम से पूछ रहा हूँ बोले तुम लोग कौन जवाब देगा अब ठीक है रहें बढ़के बाबा इनसे बात करने की जरुवत नहीं है इनकी जान लूँगा तभी मेरा गुसा शान्द होगा पीचेट पीचेट चुप करो पीचेटो इन्हें मारने से एक खूनी तमगा और लग जाएगा फिर इस पाप से कभी भी मुक्ती नहीं मिलेगी पीटा कम से कम मेरी बात मानो यहां से तुम लोग चले जाओ बाबा जी पहले तो हमें माफ कर दीजी उटो उटो इसमें तुमारी कोई गलती नहीं हमें दुखी देखकर तुमें हम पर तरस आया हमारी मदद करनी चाही लेकिन वो उल्टा ही हो गया नहीं बाबा हमारी सुहागराथ हो जाने का हमने नाटक किया आगे मता ना, पीछे जाओ हम लोग जैसे कॉलिज में नाटक करते हैं वैसा यहां भी किया यह शादी भी उसी तरह रची गई अगर नाटक किया है तो इस लड़की के गली में मंगल सूतर क्यों है हैं, उतारो इसे, उतारो उतारो लोगों के दिल से डर को भगाने के लिए हमने ऐसा किया लेकिन ऐसा होगा हमने सोचा भी नहीं था अब हम इस समस्या का समधान किये बिना इस गाउं से नहीं जाने वाले दमभेट सा शुरू होगा, क्यों? नहीं बाबा, इसका अंद करने वाले हैं इस दुष्टात्मा को रोकने के लिए किसी तांत्री के पास जाना होगा या किसी पुरोहित के पास जाना होगा हम कुछ भी करने को तयार हैं, बाबा उसका कुछ ता शांत हो गया तो सब ठीक हो जाएगा उसके लिए क्या करना होगा? उस दिन तुम लोगों का पीचा करते हुए आया था ना बोजोगी उसके पास जाओ तुमारे सारे सावल का जवाब मिलेगा अच्छा बाबाजी, हम चलते हैं अब दुबारा मत आना जाओ रोक जाओ वहीं पर कोई आगय नहीं बढ़ेगा अब दुमारे सावल करते हैं सुनो, इसी पागल ने हमको मारने की कोशिश की थी पता नहीं ये आज क्या करेगा इसलिए मैं कहती हूँ कि चलो यहां से भाग जाते हैं मेरी बात सुनो, हमसे जो कुछ गलती हुई है उसको हमें ही सुधार ना होगा कुछ भी हो यार, इस वक्त हमारे पास एक ही हल है और वो हल है ये बाबा हेई, सुनो जैसे बढ़के बाबा ने कहा था हो सकता है शायद इसके पास सच में कोई होगा देखो, वो जा रहा है, चलो उसके पीछे चलते हैं इस संतार में सब माया है, तांडव करने वाले तुझे ये बात समझनी होगी, अन्याए करने वाले हेई, ये तो कोई शलोक बोल रहा है हम तो इससे पागल समझ रहे थे, ये तो शलोक बोल रहा है इस संतार में सब माया है, तांडव करने वाले तुझे ये बात समझनी होगी, अन्याए करने वाले इस संसार में सब माया है तांडव करने वाले तुझे ये बात समझनी होगी अन्याए करने वाले सिर्फी का… व prosecutors वार्मो खरहां अन्याए ये अन्याए है वी य।ाव करे का सक्षू, ये जिए BAD रहातotte वी ये झांग fy का तुइ ये Islet वी ये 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 जव बлагें राज कुमारी उत्तरा देविकी जेहो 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 राज कुमारी उत्तरा देविकी चय हो पूरा राज किमारी उट्रा देवी की जैजै कार कर रहा है और तू बैठी यहाँपर सपाली तोड़ रही है तू आखों से देख नहीं सकती है या कानों से सुन नहीं सकती है ए बेब कूफ पहले अपने जबान को लगाम दे पूरा राज जिस राजकुमारी उत्रादेवी की जैकार कर रहा है, वो तेरे लिए राजकुमारी होगी, लेकिन वो मेरे बेटे की बेटी है, यानि के मेरी पोती ए बुढिया, नानी पोती की रिष्टदारी अपने घर में रखना राज कुमारी जब शेहर ब्रवन के लिए आए तो हर किसी को उठकर उन्हें प्रणाम करना होगा खड़ी हो जाँ क्या कहा तूने ए अहंकारी बुढिया मेरे अंगरक्षक पर हाथ उठाने के लिए उससे अभी माफी मांग उत्तरा, तुम जानती हो मैं कौन हूँ मैं तुम्हारी दादी हूँ और मुझसे कह रही हो कि मैं इनसे माफी मांगो अरे जा यहां से अहंकारी लड़की तुम्हारी कमारी जी राच कुमारी कुर्टरा राजक मारी राजक मारी इंतर ए उतरा मुझे छोड़ कर चली गई उतरा कहां चले गई उतरा नहीं कहां चले अने कहां च्छाली मुझे जहाँ लोट सेले林ी कशियर हैvell nervous सुबा सुबा मैंने एक पुरा सपना देख रहे हैं मुझे मेरे पोटी के पास के चल उत्रा अरे मैंने उत्रा कहा चली गई अरे उत्रा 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 क्या होँ नानी मैंने एक पुरा सपना देखा है सपना देखा तुम्हारे सपने में मैं आई थी कैसी लग रही थी राज कुमारी लग रही थी मेरे लाडो सब लोग तुम्हें राम कर रहे थे तुम घोड़े पर सवार होकर आ रही थी और मैंने तुम्हारा पान कर दिया इसे दुख से दुखी होकर तुम्हें आप भत्या कर लिया मेरी लाडो नानी मैं तो आपके सामने खड़ी हूँ देखो अब आप सपने के बारे में सोचना बंद करिये ठीक है जब तक देवी मा मेरे साथ है न आपको चिंता करने की जरूरत नहीं चल्द ही देवी मा का मंदिर बनवाना है यही मेरी इच्छा है नानी अरे बहां क्या कर रहा है जब देखो शराब पीता रहता है करम पानी डाल दूगा तेरे उपर पागल कहीं का पांडे भाईया अरे आओ बेटा आओ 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 नमस्ते भाईया तुम्हारे कारण इस गाउं को रोशनी मिलने वाली है इनके करण कैसे रोशनी होगी दिन में चांद की रोशनी राद को सूरज की रोशनी इन दोनों से ज़्यादा ये कौंशी रोशनी देने वाला है है शराबी तु अपना मुँ बंद कर बेटा तुम चाह पीओ ये लो पागल कहीं का भाईया आपके गाउं के बारे में अच्छी तरह पुष्टाच करने के बाद ही मैं यहाँ पर आया हूँ आपको ये लाइट अभी अजीब लग रही होगी लेकिन एक बार आदत पड़ गई न तो इसके विना आप जीने ही सकोगे जिन्दगी अधुरी लगेगी अरे भाईया नमस्ते नमस्ते बेटा यही हमारे गाउं के बढ़के बाबा है इस गाउं का छोटा बड़ा फैसला सब यही करते हैं नमस्ते बाबा बढ़के बाबा यह हमारे गाउं में लाइट वाइट लगाने आये हैं अच्छा-च्छा, वो तुम ही हो बेटा, बहुत खुशी की बात है, अगर तुम्हें किसी चीज की जरूरत हो, तो मुझसे आकर के मिलना, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ठीक है, ठीक है, चलता हूँ, ठीक है भीया, ये सन, इस गाम के लोग थोड़े जंगली हैं, थोड क्या बेगार की बात है, चाय के पैसे तो दे, सर देंगे, सर, तो बात ऐसी है बेटा, पहले हम लोग उस पहाड़ी पर रहते थे, हमारे गाउं के बड़ों ने बात करके यहां रहने का इंदजाम किया, अब हम सभी लोग यहां पर इंसानों की तरह रहते हैं, हमें यहां बहुत अच्छा लगता है, अगर यह सब हो पाया है, तो इसकी वज़ा केवल मुकेश जी के पिता जी ही है, ओ, अच्छा तो यह बात है, ठीक है, मैं चलता हूं भाया, ठीक है बेटा, तुम्हारी समझ में नहीं आता, मेरी बात क्यों नहीं बानते हो, तब से कह रही हूं यह लड़की की आवाज कहां से आ रही है, चलो चल कर देखते हैं मैंने जो कहा, वो आपने सुना या नहीं सुना? हम, आप पर ये हरे रंग की साड़ी बहुत अच्छी लगती है, ब्लू कलर चाहिए या यलो कलर चाहिए, तो मुझसे मत कहना, ठीक है? मैं भी कैसी बेवकूफ हूँ, नजर का ठीका लगाना भूल गई इस गाओं को किसी की नजर नहीं लगनी चाहिए जी करता है, बस आपको ही देखती रहूँ कितनी सुन्दर है आप चुझ सुन्दर में भी कितनी सुन्दर हूँ करता हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो मुकेश जी आये सब लोग जल्दी आजाओ सब लोग जल्दी आओ हाँ आजाओ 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 सब लोगों को ख़ड़े होने के लिये का आजाओ जल्दी करो आं लाओ दोस्वें ऊड़ाओ ये लो बेटा ये लो ठीकहे ये लो ये लो इफ्याओ भाईया, ये आदमी कौन है? बिटा, मैंने उस दिन तुम्हें बताया था न, मुकेश जी के बारे में, याद है कि नहीं, ये वही है, हमारे गाउं के लोगों के लिए भगवान की तरह है, हर महीने आते हैं ये वो सब तो ठीक है, लेकिन सब इने पैसे क्यों दे रहे हैं? ब्याज के पैसे दे रहे हैं क्या कह रहे हो भाईया, गाउं के बड़े आदमी हैं, आप सब के भगवान कह रहे हो, और ब्याज दे रहे हो देखो, तुम उनके बारे में गलत सोच रहे हो वो हमारे गाओं के लोगों को घर बनाने और कारोबार के लिए पैसे दे रहे हैं असल नहीं दे सकते इसलिए हम सब फैसला करके कम से कम में उन्हें ब्याज दे रहे हैं तुम्हें पता है, वो बहुत बड़े जमिदार है उनके लिए ये ब्याज का पैसा, उनके घर की गायों के लिए एक दिन के चारे के लिए भी काफी नहीं है तौन पांडे हो, पांसोर रुपे दो जेली जी चलो जाओ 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 आप ललीता हो, पांसोर रुपे दे कर जाओ, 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 राम सरन होना, पुराना मिलाकर एक हजार रुपे बनते हैं अगले महने पूरा दे दो मैंने यहीं कहते हो इशेटो, क्यों मार रहे हो उसे नहीं मालिक, दो-तिन मैने से यही कह रहा है कि अब तूँगा, तब दूँगा पैसा लेना जानता लेकि देना ने जानता है मालिक इन्हें मत मारिये, माफ कर दीजे सारी गलती मेरी है मैंने उन पैसों से अपने लिए पाजेब बन वाली थी तो तुम्हें काम करो, तुम जो पाजेब खरीदी हो उससे पहन कर मुझे मेरे बंगले पर आकर दिखाना, तब मैं तुम्हारा विश्वास करूँगा ठीक है मालिक, जाओ चलिए जी नमस्ते मालिक कैसे हैं आप? ए देख क्या रहा, पैसे ले लाओ लाओ लाओ, नमस्ते मालिक हाँ चलो, नमस्ते हाँ जाओ, ए कलावती, दो सोरे पे दे जा कलावती, मैं तुमसे ब्याज लूँगा ए इन्हें ब्याज का पैसा वापस कर, दे लो ये बताओ, अपनी पोती की शादी कब कर रही हो ये तो कहती है मंदिर बनवाने के बाद ही शादी करूगी अगर मैं मंदिर बनवाद हूँ, तो शादी करोगी ना नानी, अब बात करिए, मैं मंदिर जा रही हूं ये क्या, तुम्हारी पोती बड़े गुस्ते में चली गई वो हमेशा ऐसे ही रहती है, क्या करूँ ओ अच्छा ये कौन है? मुझे ऐसे क्यों देख रहा है? अच्छा भाईया, चलता हूँ मैं गाव में कहां-कहां बीज़ी लगानी ये देखना है न मुझे बेटा, जल्दी से मेरे दुकान में भी लाइट लगा दो ना ठीक है भाईया भाईया, ये लड़की कौन है? ये लड़की अपनी कलावती नानी की पोती है इसका नाम उत्रा है, भगवान की बहुत बड़ी भक्त है जब हम लोग पहाड़ों में रहते थे न, तब इसके माता पिता को शेर ने मार दिया था बेचारी, तब से कलावती नानी ही से पाल रही है सब किसमत का खेल है अच्छा तो मैं चलता हूँ हाँ हाँ चलो ठीक है, मिलते है ठीक है नमस्ते बेटा बेटा, आपके पिता जी के बाद तुम्हारी दया परी हम सब जी रहे हैं बहुत खुशी की बात है, अच्छा तो मैं चलता हूँ ठीक है, ठीक है कौन है वो, अच्छा वो वो बिजली विभाग से है, हमारे गाउं में लाइट लाने आया है बिजली लगाने आया है, दताती हूँ अब देखो इतने से काम के लिए साथ दिन लगा रहे हो कब खतम होगा, कर तो रहा हूँ, पूरा हो जाएगा क्या पूरा हो जाएगा कह रहे हो अब भसेगा ये क्या, ये लड़की मेरे पीछे क्यूं पड़ी है ए, ये लड़की मुझे देखकर हस क्यूं रही है तूने क्या किया? मैं मुश्कुराया था अच्छा, तो कनेक्शन दे दिया कैसा कनेक्शन? सब देखा है मैंने क्या देख लिया? थोड़ी दिर में गाउं के पंचात के लोग आ जाएंगे समझे? जल्दी नहीं है, तुम आराम से काम करो चलेगा कहाँ भाग रहा है? अभी बताती हूँ अरे भागो अरे बापरे अरे बापरे, ठक गया एक लड़की को देखकर मुश्कुराना इतना बड़ा गुना है क्या? क्या देखा? अच्छी लगी? तुम्हें मुश्कुराया इसमें गलत क्या है? सर, बहुत सांस फूल रही है हाँ, बहुत जादा फूल रही है अरे बापरे माफ कर दीजिए कि आपको देखकर जरा सा मुश्कुराने पर आप मेरा पीछा क्यों कर रही हो? मुझे बहुत जादा डर लग रहा है गाउ में किसी से मत कहिएगा प्लीज, कोई कह रहा था कि पंचायद बुला लेंगे तब ही इतना डर रहा है अच्छा तुम वही करोगे जो मैं कहूंग बोलिये न, गिर कर माफी मांगू नहीं वो सब नहीं करना मंदिर में भगवान के लिए लाइट लगानी पड़ेगी इतनी चोटी बात मैं मंदिर में लगा दूँगा लेकिन पैसे मत मांगना अरे नहीं, ये तो सरकार की तरब से आपकी मदद है वैसे तो गाव में बिजली तो लगा नहीं है मुझे लेकिन आप कह रही है तो मैं मंदिर में लगा लूँगा मेरे कहते ही तुम मान गये, उसके लिए शुक्रिया अरे, इसमें कौन सी बड़ी बात है उतना तो चलता है, आपको मैंने उसी दिन देखा था कि आप भगवान को कितना मानती है मुझे तुमने देखा था? कब? मैं जिस दिन इस गाव में आया था ना उस दिन आप देवी को साड़ी पैना रही थी एकदम सूप पर, आपने तो भगवान से ही दोस्ती कर रखी है मैं और देवी मां गहरे दोस्त है वैसे उस दिन आकर बात कर सकते थे क्यों नहीं की तुमने? वो बात ये है कि मैं इतनी जल्दी किसी से बात नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे अकेले रहने की आदत हो गई है इसका मतलब है तुम्हारा कोई नहीं है मैं एक अनात हूँ मेरी बात से अपना मन दुखी मत करना मुझे माफ कर दो अरे ऐसी कोई बात नहीं है ठीक है अब मैं चलती हूँ अचा ठीक है मंदिर में लाइट लगा दोगे न अहां लगा दूँगा ठीक है नमस्ते नमस्ते जी देखने में भी बहुत सुन्दर है और बरताओं में भी गनेशा क्या हुआ अरे आपको नहीं बस ऐसे ही बाई टाटा नमस्ते अच्छा तो यहीं पर लाइट लगानी है सही का रात में देवी मा अंधेरे में ही रहती है उनके लिए लगाने को कहा ठीक है अच्छा लगा देंगे सुनो मनी तुम दो फिट का गहरा गड़ा खुद कर पाइप काटो और कनेक्शन लगा दो शिवा तुम सिड़ी लगा कर उपर चड़ो चलो जल्दी काम पर लग जाओ देख लिया क्या ए जल्दी काम खतम करो यार भूख लग रही है खाना भी खाना है येलो चाय आ गई देदो येलो चाय येलो मनी चाय पी हाँ हाँ भया येलो चाय पीलो बस बस हो गया तुम सब सामान लेकर चलो और सिड़ी भी उठा लो अरे मा लाइट लग गई मा तुम्हारे लिए लाइट लग गई तुम्हें पता है आज मैं कितनी खुश हूँ लाइट लगाने वाले इन हाथों में सोने का कड़ा होना चाहिए तुम्हारी इच्छा मैं पूरी करूँगा ये लो पहना दो अरे मैं तो बस मजाग कर रही थी मैं इतनी भी अमीर नहीं हूँ चाहो तो मैं एक तौफा दे सकती हूँ उसे तुम कभी नहीं भूलोगे ठीक है दे दो तो पहले आखे बंद करो अच्छे से आखे बंद करो देख रही हो देख रही हो किसी की आखों में प्यार देख रही हो देख रही हो किसी की आखों में प्यार सुनो मेरे घर आकर मेरी नानी से मेरा हाथ मांगोगे कौन मैं तुम डर क्यू रहो मैं हूँ ना मैं सब संभाल लूगे ये बात है तो मैं आओंगा एई गाली रोको ए कौन है ये भाईया ये हमारे गाव में बिजली के खंबे लगाने आया था बिजली का खंबा लगाने आया था और मेरी उत्रा के दिल में जगर बना रहा है ए जीप निकाल दोनों को अभी मार के उड़ा देता हूँ मैं भाईया सरकारी आदमी है लेकिन कुछ भी हो उत्रा आपकी ही है अरे मैं पता लगाता हूँ ना चलो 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 नानी खाने में ना तीखा थोड़ा कम डालना तुम्हें स्वाद का तो पता नहीं चलता लेकिन मुझे पता चलता है नानी नानी कहां हो बोल क्यों चिल्ला रही है बोल क्या बात है मैं अच्छी तरह से सुन सकती हूँ वो आ गए है नानी वो कौन नाम तो बता अरे मैं एक बार कहने से समझ नहीं आता समझ नहीं आया तभी तो पूछ रही हो चलो नानी बताती हूँ चलो आओ बेटा आओ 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 बैठो बैठो ना बैठ जाओ ना मंदीर में तुमने विजली लगा दी मेरी पोती ने बताया मुझे अब मैं तो बस इसकी खुशी के लिए जिन्दा हूँ लेकिन इसे तो भगवान से फुरसत ही नहीं मिलती मैं उसी भगवान से प्राहतना करती हूँ कि इसके लिए कोई अच्छा लड़ का भेज़ दे नानी मैं यहाँ अपसे उत्तरा का हाथ मांगने के लिए आया हूँ देवी मा के आशिरवात से मेरी पोती तुम्हें पसंद करने लगी है मैं कैसे मना कर सकती हूँ बेटा यह बताओ बेटा तुम्हारे नाते रिष्टेदार सगे संबन्दी है न ठीक है मैं अनात हूँ इसलिए सब लोग मुझे लड़की दिने से मना कर देते हैं एसा मत कहो बेटा तुम सरकारी रोकरी में हो मैं मर भी गई तो तुम मेरी पोती का अच्छा ख्याल रखोगे न तुम दोनों की शादी का चल्द ही इंतजाम करती हूँ मैं तुम तक खुश हो ना बेटा, बहुत खुश हो नानी, तुम जाकर तयारी करो, चलता हूं नानी, बाद में मिलते हैं, मेरी राजकुमारी को राजकुमार मिला है, भाया, वो बढ़िया उत्रा की शादि उस बिजली वाले से कराने वाली है, मैंने उसी दिन कहा था, कि दोनों को जीब से कुचल कर मार देते हैं, अब देखो, उनका अंतिम संस्कार नहीं शादी हो रही है, ऐसा मैं होने दूँगा, कभी भी ही नहीं होने दूँगा मैं, भाया, वो सरकारी आत्मी है, उसे कुछ हुआ तो बड़ी मुसीबा तुझाए ये, ये मुकेश जानता है, कौन सा काम कैसे करना है समझे, ये क्या बाईया, मुकेश तो महीने की शुरुआत में आते हैं, आज कैसे आ गए, होगी कोई बात, मुझे नहीं पता है, ये, डाव में जाकर बढगे भाबा को बुला कर लाओ, जल्दी गाउ में जाकर सब को बुला करने क्या हो, बता नहीं अब क्या होने वाला है, हैमे, मुकेश मालिक आए है, सबी लोग आ जाओ, is it?" चलो चलो सब लिग जल्दी करो आजाओ आओ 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 लगता है मुकेशी भी सुपह सुपह लगा कर आ गए चुपका शराभी महाप करना मैंने भी लगा रखी है बेटा बेटा आईए आईए गाओं के परधान तुमने मेरे मुँपे कालिक पतवा दी तुम ये कैसी बात कर रहे हो बेटा ऐसा क्या हुआ है उने के लिए बागी क्या रह गया है तुम लोग मुझे इज़्जत मत दो कोई बात नहीं लेकिन तुम लोगों की भलाई के लिए मेरे पिता जी ने अपनी जान देदी कम से कम उनका तो मान रख लेते। बेटा, ऐसी बात मत करो, हम लोग जंगलों में पहाडों में, जंगली जानवरों से अपनी जान बचा कर किसी तरह हम लोग जी रहते। ऐसी जिन्दिगी से हमें छुटकारा दिलाकर, इनसानों के तरह हम लोगों को यहाँ लाकर, आपके पिता जी ने बसाये था। हम सब के भगवान आपके पिता जी ही थे बेटा। उन्होंने जीते जी यही किया, और उनके जाने के बाद तुम इनकी इच्छा पूरी कर रहे हो। हम आज भी आपको भगवान की तरह ही मानते हैं बेटा। मैंने भी आपको कभी अपने से अलग नहीं समझा। लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि तुम लोगों में से एक लड़की बाहर वाले से शादी करने वाली है, मतलब प्रेम विवा। जंगलों में जानवरों की तरह रहने वाले तुम लोगों को यहाँ पर बसाने वाले मेरे पिताजी के आत्मा को कैसे शांती मिलेगी बताओ मुझे। मेरे पिताजी ने तुम लोगों के लिए बहुत कुछ किया है। अगर आज इने छोड़ दिया, तो कल कोई दूसरा करेगा। उसके बाद कोई तीसरा आएगा। धीरे धीरे तुम लोगों का अस्तित भी खतम हो जाएगा। सोचा था वो लड़की खुश रहेगी, लेकिन मुझे नहीं लगता यह होने देगा। तुम चाहते हो कि तुम खतम हो जाओ। बेटा, ऐसी नौबत इस गाँ में कभी नहीं आएगी। मैं कसम खा कर कहता हूँ। मैं यह शादी नहीं होने दूँगा। मेरा भरुसा कोरो बेटा, मैं वचंग देता हूँ। यह सुनो, सब मेरे साथ चलो, उस बुड़िया को समग सिखाना ही होगा। आप जाँ बेटा, चलो मरसम, चलो। यह कलावती, कलावती, चलो पीछे, एक कलावती बहराओ। आईए आईए, एक साथ सब लोग आज कैसे आ गए हैं गाओं पर मुसीबत आए तो सब को एक साथ ही आना पड़ता है मुसीबत? क्यों कलावती? मुँ ऐसा बनाए जैसे कुछ जानती नहीं है तुम दोनों ही सारी मुसीबत की जड़ हो सुना है तुम्हारी पोती के शादी हो रही है? हाँ, मैंने कल ही फैसला किया है बताने ही वाली थी सारी बात तुम लोगों को हम लोग तो आ गए, लेकिन बेजज़द हो करके आए हैं इसमें बेज़दी वाली कौन सी बात है? लड़की को लड़का पसंद है सरकारी नौकरी है, जिन्दगी मार इसकी देख भाल करेगा इसलिए शादीते कर दी तैय करने वाली तुम को रोती हो गाउवाले ही फैसला करेंगे हम सब को एक दूसरे की बात मानी होगी जब मेरे पधी पढ़ान थे तब वही तुम लोगों की समस्याओं का समधान क्या करते थे अब समस्या वो नहीं है वो लड़का किस जात का है इंसान है वो जाती क्या है उसकी इंसानियत उसकी जाती है बहुत बोल लई हो हमारे गाउं का एक नियम है हम लोग लड़की अपने गाउं में देते हैं तुम्हारे होने बाले दामाद को पेड़ पर चड़ना नहीं आता है, शैद निकालना भी नहीं आता है, पेड़ पक्री चराना भी नहीं आता है, जंगली जानवर से खुद को रक्षा करना नहीं आता है, क्या वो ये सब जानता है? बोलो जवाब दो हमें अगर वो ये सब जानता है तब हमें से एक है हमारी जाती का है यहां इतने लोग खड़े हैं जो भी तुम्हें पसंदो बता दो हम अभी शादी करवा देंगे यहीं पार समझ गई मुझे कुई इतराज नहीं है मैं तही है आरो पूरे गाउं ने मिलकर फैसला ले लिया कि मेरी शादी नहीं होगी लेकिन मेरा फैसला भी बांकी है यहां तुमने वो कह रही है कि मुझे शादी करेगी यह जाप पादधर्म के पागलपन में पढ़ने वाले आप लोगों के साथ मैं नहीं हूँ अगर आपके खिलाफ जाकर शादी करूँ नी तो मुझे गाउं से निकाल देंगे आप लोग अरे आप लोग मुझे गाउं से क्या निकालेंगे मैं खुद ये गाउं छोड़ दूँगी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर अपनी इज़त प्यारी है न तो वहां पर मत आना मेरी देवी मा है न मेरे लिए वही काफी है सुनो मेरी बात देखते हैं कैसे होगी शादी सुनो कलावती कलावती पूरा गाउं खिलाफ हो जाए फिर भी उतरा की शादी मैं कराऊंगा हा ए आ हया कर डे आ tactics हो घ्रोर्श लाँ कर बात कर्यों सצबाह चलो चलो ऑ डे-डा से चलो मौ को κα Kr हे देवी मा तुम्हारे आशिरवाद से मेरी पुती की अच्छी तरह शादी हो गई नहीं मालिक छोड़ दीजे मालिक तू कहां जा रही है तू मेरी है किसी और को तैसे ले जाने दूँगा मैं हाँ उत्तरा लेज बाग जाओ बागजा यहासे बागजा उत्तरा जाओ उत्तरा बागजाओ क्यों बे डीज हम डाले पोधे को हम सीज़ कर जब पेड़ बनाकर फल देने का समय आता है तो तू आकर उस फल को तोड़ लेना चाहता है ऐसा मैं कभी नहीं होने दूंगा मेरी इज़त के लिए मुझे एक साड़ी दे दीजे ची तेरी कैसी इज़त जा यहां से दीदी मेरी इज़त बचाई अरे जा जा निकल यहां से मौसी मेरी मदद करिये जाओ जाओ यहां से जाओ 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 आदी आग तु मेरी मदद करिये अरे मैंने कहा ना चल जाए यहां से पूरे गाउं की सत खराब कर दी तुने जाओ क्या हुआ उत्रा गाओं वालों से मदद मांग रही थी कोई भी मदद नहीं करेगा मेरे सिवा मेरे दिल की बात समझो कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ तो उससे शादी करना चाहती थी न जिसे मैंने मार दिया अभी भी कुछ नहीं बिगडा है मेरे साथ चल तुझे रानी बना कर रखूँगा मैं चल अगर तुम्हें मुझे हाथ भी लगाया तो मैं तेरा सर तोड़ दूँगी समझ गया तु अभी तक नहीं मरा हाँ सब लोग कान खोल कर सुन लो मेरे यहां से जाने के बाद अगर किसी ने इसकी मदद की तो तुम्हारे घर की औरतों का भी यही हाल होगा मैं तुम लोगों का भगवान हूँ मुझे राख्शस्मत बना देना समझे क्या तुम्हे कुछ नहीं होगा गोगोर, कुछ नहीं होगा तुम्हे गोगोरी, नहीं, नहीं नहीं, गोगोर दादी, दादी सुनिये, मेरी मदद करिये हैं अगर मैंने तुम्हारे मदद की तो मेरी में कोई भी मरत कर दिख्ता था पस यही मर्द माधत है स्वामी, मेरी मदद करिए, स्वामी जी मेरी मदद करिए, मेरी मदद करिए अरे मेरे प्याट छोड़, इन हादों से मैं तरह इलाज करूँ, उस दिन तो बड़ी-बड़ी बात है कर रही थी, इन गाउवालों को तू खुद दूर कर रही है, अब यही गाउवाले तुझे अपने लग रहे हैं, जब मैं तुझे समझा रहा था, तब मेरी बात समझ मे नहीं आई, मुझे मेरी जान प्यारी है, चला हट, हट तुझे समझ मेरी जां लाई, मुझे समसा प basilण समझी मेरी इria वो रहे पुझे समझा प्यारी है, तुझे समझे सेवस्याषैना प्यारी है, भ्यारी है, भाई ए आहे है जान सक्तौा का रही लुझे सरे बाईना जासें भाखा despार्त झाल झाल बोलो मा, मेरे साथ ये सब क्यों हो रहा है? तुम्हारी इज़त चुपाने के लिए रंग बिरंगी साड़िया पहना कर मैं खुश होती थी. लेकिन तुमने मेरी इज़त को बचाने के लिए कुछ भी नहीं किया मा, क्यों कुछ नहीं किया तुम्हें? चीक है मा, मेरी इज़त गई तो कोई बात नहीं है. लेकिन मेरे निर्दोष पती की जान, ऐसे तुम नहीं जाने तो मा, इनकी जान बचाओ. बस बुथर की मूरत बनी रहोगी क्या? मुझे विश्वास था कि तुम मेरे साथ हो मा. आजी साथ साथ रहोगी पर मैं गलब नहीं कि तुमनी मेरे साथ चोड़ा. सुनिया जी, गोकुल, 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 गहीं, तुमने मेरे साथ चोड़ दिया, मा. तुम खून की प्यासी हो गई हो, प्यार करने वालों से ऐसे बदला ले रही हो तुम, मुझे क्यों जिन्दा छोड़ा है तुमने, मुझे भी मार दो, प्यास मुझा लो अपनी. ये लो मा, आज मैं तुम्हारा रखत अभी शेक कर देती हूँ. अरे मेरी बच्ची, ये तुमने क्या कर दिया, जो मैंने सबना देखा तुम्हारा जो गया, अरे मेरी बच्ची, अरे मेरी बच्ची. अत्रा, ये तुने क्या क्या, ना ने, मा ने खोन मांगा, इसलिए दिया, और जब यही नहीं रहे, तो फिर मैं किसके लिए जियूँगी, इसलिए मैं भी. लेकिन ऐसा करने वाले को, उस मुकेश को और इस गावालों को नहीं छोड़ूँगी मैं, जैसे मैं मर रही हूँ, वैसे ही ये लोग भी मर जाएंगे, उत्रा नहीं छोड़ेगी, नहीं छोड़ेगी, उठा लो मां. आज के बाबा, तूने इस हाँ से इलाज करने से मना किया था ना? आज के बाद तू किसी का इलाज नहीं कर पाएगा. एए, तूने मुझे साड़ी देने से मना किया था ना? आज के बाद तू जिनकी भर साड़ी नहीं पहन पाएगी. भगवान, नहीं, नहीं, मुझे छोड़ो, ऐसा पर करो. दरने की कौन जरुरत नहीं है? ये उत्रा ही है, वो यहीं है. वो इस गाओ को छोड़ कर कहीं नहीं जाएगी. नानी, इस कांत क्या है? इस गाओ के लोगों को कभी मुक्ती नहीं मिलेगी. उन्होंने उत्रा के साथ जो न्याई किया, हम उसके लिए बहुत दुखी. किसे कम अब तो उसकी आत्मा को शांती मिल जाए? अगर वो लोग चैन से रहना चाहते हैं, तब मेरी पोती की मौत के कारण को इस गाओ में लाना होगा. उसके बाद ही वो इस गाओ को छोड़ पाएगी. नानी, कौन है ये? मुकेश! मुकेश को उत्रा के हवाले करने से हम खोच रहे सकते हैं, तो हमें ऐसी कुछी नहीं चाहिए. बाबा, मुकेश के पिता जिन्हें पूरी जिन्दगी इस गाओं की भलाई के बारे में सोचा, लेकिन मुकेश अच्छा बनने का नाटक करके आपको बेवकूब बना रहा है. इस गाओं के सौ अच्छे लोगों को जिन्दा रखने के लिए, मुकेश नाम के बुरे इंसान को मारने में कोई हर्ज नहीं है. आपने महा भारत और रामायन पढ़ा नहीं है, सुना भी नहीं है क्या? देव और असुर में पाप पुनि में फरक नहीं पता आपको? एसे लोगों पर दया किस के लिए? मुकेश कहा है, बताईए. जब से हम इस गाओं में आये हैं, न्यूस पेपर, रेडियो, टीवी कुछ नहीं है. हमने खुद को पुरी दुनिया से लग करके आप लोगों के लिए समर्पित कर दिया है. आप लोगों की भलाई करने का सोच रहे हैं हम. बताईए मुकेश कहा है. बताईए भी, कहां पर है, मुकेश? बोलिए ना, बोलिए ना, बोलिए ना. तुम जो सोच रहे हो, वो बात नहीं है. मेरे लोगों ने जो दुख सहे हैं, वो काफी है. कम से कम, अब तो वो लोग खुछ रह सकते हैं. मैं बताता हूँ, कि मुकेश कहा है. आप लोग कौन हैं? सुनिए, हम लोग मुकेश जी से मिलने आए हैं. वो तो यहां नहीं हैं, आप लोग किस काम से आए हैं? हम स्टूडेंट्स हैं, शेहर में पढ़ते हैं. यहां के बारे में रिसर्च करने आए हैं. उनसे पर्मीशन लेने के लिए दस तकत चाहिए, ता कि हम अपना काम शुरू कर सकें. से बचकर रहना. हम अपनी रक्षा कर लेंगे, मैडम. सर! सर! कोई देखो आ गए? वो देखो आ गए. कौन है आप लोग? मुकेश जी से मिलना था. वो यहाँ पर है, किसने बताये तुम्हें? सर, हम उनके घर गए थे. उनकी पत्नी ने बताये कि वो यहाँ है. प्लीज दर्वासा खोले ना. आए अंधर, आए! आए, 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 आए. आए… अै, कोँ नहीं लोग? सर, वो हम लोग आप से ही मिलने आया थे. पर मुझे से क्यूं मिलने आया हो? सर, हम लोग कॉलेज स्टुडेंट हैं. हम लोग जंगल के बारे में रिसर्च कर रहे हैं. प्रोजेक्ट सम्मिट करना है, हमें आपकी मदद चाहिए मैं तुम लोगों की क्या मदद कर सकता हूँ इस जंगल में जाकर रिसर्च करनी के लिए आप अपने किसी आदमी को भेज सकते हैं आप मुझसे मदद मागने आये हो तो भला मना कैसे कर सकता हूँ यह बताओ कि जंगल में कितने दिनों तक शोत करना है दो तिन दिन में हो जाएगा सर वैसे रुके कहा हो पास के किसी होटल में सर मेरे होते हुए तुम लोग कहीं और यहीं ठैर सकते हो इसे अपना ही घर समझो थैंक्यू सर वैसे आज मेरा बर्थ डे है मुझसे कोई भी कुछ मांगेगा ना तो मैं मना नहीं करूँगा अगर तुम फोरेश्ट देखना चाहते हो तो यह ले जाकर तुम्हें दिखा देंगे आज रात को मेरी बर्थ डे पार्टी है तुम सब जरूर आना ठीक है सॉरी सक्सेस पहले ही दिन हमने अपना टार्गेट हासिल कर लिया है लेकिन बाहर निकले बिना यह यहां कैसे रहता है लगता है जरूरत की सभी चीजों को मंगवा कर यहीं पर मजे कर रहा है वहां इसकी पतनी इसकी लंबी उम्र के लिए भगवान से प्रातना कर रही है और यहां पर यह रंगरलिया मना रहा है यार सुनना अगर प्लैने काम नहीं किया न तो प्लैन बी ठीक है यह प्लैन ए प्लैन बी क्या है हमें भी वताओ इसके बारे में प्लैन ए उसकी गरदन पर चाकू रख कर उसे उठा कर ले जाना तो प्लैन बी क्या है प्लान बी न, तुम तीनों को दिखा कर उसे मधोश करके ले जाना तब तो प्लान बी जरूर काम आएगा ए जल्दी चला रुकेश भईया, रुक गईए यहां आपको नहीं जा रहा है, वहा ले जा रहे हैं यह वरूर्पुर ले जा रहे हैं, गाड़ी रोकने के लिए कहिए भईया जहां मैं आना नहीं चाहता था, वहीं तुम लोग मुझे लेकर आ गया हुआ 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 अढ wattsि खन्याओ इंके शुआ एंके प्संस्षि ला Book तेख हुआ हुआ हुआ् ए Пो हुआ Όonn Molly हुआ Dob yet कर दो कर दार कर दो एंब के ए मा मैं तुम्हारी बेटी हूँ मुझे अंदर क्यों नहीं आनी दे रही बूर गई क्या मा मुझे अंदर आने दो उत्तरा अब तुम्हें कात्मा हो ये भूल गई हो कि कोई भी आत्मा मेरी सीमा पार करके यहां नहीं आ सकती है तुम ये बात जानती हो ना उसका स्वरूप है बस इसी करण से वो दोष्ट मंदिर में आ सकता है और मैं नहीं आ सकती बस इसलिए क्योंकि मेरा स्वरूप नहीं है ना समझी की बात मत करो अगम विधी के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार तुम्हारे जैसी प्रेत आत्माएं मंदिर में नहीं आ सकती तुम मेरा चेहरा भी नहीं देखना चाहती हो मैं इतनी लाचार हो गई हूँ इसलिए छिपकर बात कर रही हो मा और बेटी के पवित्र रिष्टे की लाज रख और सामने आ कर बात करो सामने आओ मा जब तुम पत्थर थी तब से तुम्हें छुआ है नहलाया है साड़ी पहनाई है बिंदी लगाई है खूल भी चड़ाए है लेकिन आज तुम्हारे सामने खड़े होने में मुझे शर्म आ रही है तुमने मनुष्य रूप में जो मेरी सेवा की थी उसके पलस्वरूप ही तुम एक आत्मा होने के बाद भी मुझे देख पा रही हो नहीं मा तुम बदल गई हो तुम पहले जैसी नहीं रही बदली मैं नहीं तुम हो इस बात को समझो तुम बताओ तुम क्या चाहती हो मुझे उसका वद करना है बहार भेजो उसे अपनी जान बचाने के लिए वो मेरी शरण में आया है उसकी रक्षा करना मेरा करतव्य है समझो उसकी पत्मी अपने सुहाग की रक्षा के लिए वरत रख रही है मुझ पर विश्वास करती है उस विश्वास की रक्षा करनी है इसका मतलब मेरा सुहाग लूटने वाले की पत्मी का सुहाग बना रहे तुम यही चाहती हो है ना ये कहा का नियाय है मा तुमने भी तो इस गाउं में शादी करने वाले को न विवाहितों को मारा था क्या वो निया था? बताओ उत्तरा आज तुम्हें जितनी चंता उनकी हो रही है अगर मेरी उतनी चंता की होती तो आज ये मेरा हाल नहीं होता मैं आत्मा नहीं बनती मुझे इस मुकेश से तुमने क्यों नहीं बचाया तब तो पत्थर की मूर्थी बनी रही न तुम्हारे पती की मृत्यू विधान था मुकेश निमित्त मात्र था तो इस मुकेश की मौत की विधी तुमने मुझे क्यों नहीं बनाया भाग्य का फैसला तुम या मैं नहीं कर सकते उतरा मारकंड के भाग्य के मताबिक उसे लेने जब यम्राज आये थे तो उसके भाग्य को बदलने वाले भगवानी थे ये बात तुम भूल गई जब शरणा गती के लिए मारकंड जए प्रभू के चर्णों में आ गया तो उसकी रक्षा करता व्य है बुराई करने वालों के साथ अगर तुम भलाई करती रहोगी तो तुम पर विश्वास कौन करेगा दोसरों पर विश्वास करने वाला खुद पर विश्वास नहीं करता खुद पर विश्वास करने वाला भगवान पर नहीं करता सब कुछ त्यागने के बाद जो प्रभू की शरण में आता है प्रभू उसकी ही रक्षा करते हैं अपनी जान बचाने के लिए अगर ये यहाँ पर दस दिन बंद भी रहेगा तो भी खाना पिना खाए बिना मर जाएगा इससे अच्छा तो ये होगा कि इसकी मौत मेरे जैसी पती व्रता औरत के हाथों से हो मैंने कहा उसे बाहर बेजो ऐसे सोच क्या रही हो मा नरकसुर के वद से पूरा संसार खुश हुआ था आज इस मुकेश की मौत से पूरा का पूरा गाउं खुश हो जाएगा जहां रहती हो वहां के लोगों की खुशी का कारण बनो मा उसमें दीवार मत बनो तुम्हारा ये सोचना गलत है कि मैं अपने भक्तों को कश्ट देती हूँ मैंने उन्हें समझने का एक अफसर दिया बस इतना ही तुम्हारा अफसर किसी को नहीं चाहिए अब तो बस लोगों को मुकेश की मौत चाहिए उसका वध हो इसलिए ये बच्चे जिनका इन सबसे कोई सम्मन नहीं बड़ी मुश्किल से यहां तक लेकर आए है चाहो तो खुद देख लो तुम्हारी बातों का निरादर करके पाप की भागी नहीं बनना चाहती तुम्हारी शरन में जो आया है उसे तुम असाहय मत छोड़ो मा उसे अभी बाहर भेजो तुम्हारे मंदिर में नहीं आऊंगी लेकिन एक वचंदो कि तुम मेरी शक्ती को नहीं रोकोगी मा मेरी शक्ती को आगे बढ़ने दोगी मैं तुम्हें वचंदेती हूँ तुम्हें अफड़ने लेटी कैम्हें तुम्हें घचात कर दो कर दो कर दे कर दो कर दो कर दो प्यांट देवी मा, आज तक इस काओं देवी मा, के लोगों ने कस्ट सहें, वो इन के लिए बहुत हो गया, मैं चाहती हूँ कि अब सब लोग खुश रहें, जै देवी मा, हमें जो एक्सपीरियंस मिला है, वो बाहर की दुनिया को नहीं पता चलेगा, इस अनुभो को, हम कभी भी भुला नहीं पाएंगे, और तो और अपने कॉलेज के दोस्तों से चिपा भी नहीं सकते हैं, कहना क्या चाहते हो, मेरा मतलब है की, हे, ये बिना बता है कैसे किया, क्या बात है, ये तो सच मुष कमान हो गया, हमें बिना बता चले, ये तुमने कब किया, देक्स विश्नु, क्या बता है, ये तो सच मुष कमान है, जादु है! तेरा ही जादु जादु है, तेरा ही जादु जो मैंने देखा, थोड़ा तो सीखा इस बद तमिजदु ने थोड़ा तमिजदु सिखा जादू है तेरा ही जादू जो मैंने देखा थोड़ा तो सीखा इस बड़ तमीज दिल ने थोड़ा तमीज सिखा क्या हो गया इस दिल को ना पता जादू सा जैसे तुने चा गया मेरे मन में अब है मजा आ रहा जादू है तेरा ही जादू जो मैंने देखा थोड़ा तो सीखा इस बड़ तमीज दिल ने थोड़ा तमीज सिखा कल क्या हुआ था मुझको क्या पता अब तो लग रहा है जैसे मुठी में हो आसुमा जादू सा जैसे तुने चा गया मेरे मन में अब है मजा आ रहा जादू है तेरा ही जादू जो मैंने देखा थोड़ा तो सीखा इस बड़ तमीज दिल ने थोड़ा तमीज सिखा ये पल प्यार के है जिसमें है इतना मजा तो चल मेरे साथ चल हम हो जाते हैं लापता जादू सा जैसे तुने चा गया मेरे मन में अब है मजा आ रहा जादू है तेरा ही जादू जो मैंने देखा थोड़ा तो सीखा इस बड़ तमीज दिलने थोड़ा तमीज सिखा अरे इस बड़ तमीज दिलने थोड़ा तमीज सिखा अरे इस बड़ तमीज दिलने थोड़ा तमीज सिखा